जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है यशायाह की पुस्तक, उसका इकतालीसवां अध्याय और उसका दसवां वचन। वचन कहता है, मत डर क्योंकि मैं तेरे संग हूं, इधर उधर मत ताक क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूं। मैं तुझे दृढ़ करूंगा और निश्चय ही तेरी सहायता करूंगा और अपने धर्ममय दाहिने हाथ से तुझे संभाले रहूंगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर। तेरे पिता परमेश्वर, तेरे नाम में, तेरे वचन में अद्भुत शिफा और ताकत और शक्ति और बुद्धि और ज्ञान है, समझ है। परमेश्वर महान है, तू हमसे इतना प्रेम करता है। दोस्तों, परमेश्वर का प्रेम हमारे जीवन में हमेशा बहना चाहता है। परमेश्वर हमेशा हमारे साथ रहना चाहता है। वो एक पल भी हमसे दूर रहना नहीं चाहता, क्योंकि उसने हमें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा है। और इसीलिए वो वचन में कहता है कि मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। देखिए, ध्यान दीजिए, इन वचनों को समझना बहुत ज़रूरी है। परमेश्वर कहता है, Bible में कहा लिखा हुआ है कि मत डर। तीन सौ छियासठ बार परमेश्वर ने कहा है मत डर, मैं तेरे साथ हूं। इसका मतलब अगर तू डरेगा तो मैं तेरे साथ नहीं हूं। ध्यान दीजिए, अगर तू डरेगा तो परमेश्वर तेरे साथ नहीं है। डर कौन लेकर आता है? शैतान। डर के साथ पाप कौन लेकर आता है? शैतान। शैतान का मकसद है आपको डराना और पाप के अंदर खींचना, लेकिन परमेश्वर आपको आजादी देना चाहता है। परमेश्वर की उपस्थिति में हम, हम आज़ादी का अनुभव करते हैं। परमेश्वर की उपस्थिति में हम जीवन का अनुभव करते हैं। परमेश्वर की उपस्थिति में हम ज्योति का अनुभव करते हैं। परमेश्वर की उपस्थिति में हम शांति का अनुभव करते हैं। और परमेश्वर यही चाहता है, क्योंकि वो शांति का राजकुमार है। वो हमें शांति देना चाहता है, वो हमें सुख देना चाहता है। इस धरती पर रहते हुए परमेश्वर चाहता है कि हम स्वर्ग का अनुभव करें। इस धरती पर रहते हुए परमेश्वर की इच्छा है कि मेरा बच्चा स्वर्गीय अनुभव करे, वो वातावरण में रहे जिस वातावरण में उसे स्वर्ग में रहना है। स्वर्ग में डर नहीं है, स्वर्ग में बीमारी नहीं है, स्वर्ग में परिस्थितियां खराब नहीं है, दुख नहीं है, अशांति नहीं है, लेकिन स्वर्ग में क्या है? आजादी, सुख, आशीष, प्यार, परमेश्वर का अभिषेक, परमेश्वर की उपस्थिति। वही परमेश्वर चाहता है, क्योंकि जब परमेश्वर हमारे साथ होगा तो क्या होगा? उसका आशीष। परमेश्वर हमारे साथ होगा तो क्या होगा? उसकी शांति, उसकी कृपा, उसकी दया, उसका प्यार। और परमेश्वर प्रेम है। Bible कहता है परमेश्वर प्रेम है, और परमेश्वर, और जिसके अंदर प्रेम है उसमें परमेश्वर वास करता है, और जिसके अंदर परमेश्वर, जिसके अंदर प्रेम नहीं है उसमें परमेश्वर वास नहीं करता है। हालेलुया। इसलिए अगर आपके अंदर डर है तो प्रेम नहीं है, तो उस डर को अपने अंदर से निकालिए, क्योंकि परमेश्वर हमेशा हमारे साथ है और वो विश्वास योग्य है। जब हम उसके पास रहने के लिए, जब हम उसके साथ रहने के लिए अपने बरसक कोशिश करते हैं, जब हम अपने आप को समर्पित करते हैं, आप विश्वास करिए कि उसका दाहिना हाथ हमें दृढ़ करता है, हमें मजबूत करता है और हमें ऊंचा उठाता है, हमें ऊंचा उठाता है और अपनी पलकों पर बिठाता है। इसलिए Bible कहती है कि उसने हमें अपनी पलकों हमें अपनी पलकों पर बैठा रखा है। उसने अपने हाथों में हमारा नाम खोदा हुआ है। वो हमारे सर के बाल की गिनती तक जानता है। वो हमसे इतना प्रेम करता है कि उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान कर दिया हमें पाने के लिए मेरे भाई। इसलिए वो चाहता है मत डर और इधर उधर मत ताक। कभी भी कोई मुसीबत हो, कोई भी दुख हो, इधर उधर मत देख। किसी पड़ोसी को, किसी दोस्त को, किसी भाई बंधु को मत देख। पर्वत पर अपनी आंखें उठा, पर्वत पर अपनी आंखें लगा, क्योंकि तुझे सहायता सिर्फ वहीं से मिलेगी, तुझे आशीष सिर्फ वहीं से मिलेगा, तुझे जीवन वहीं से मिलेगा, तुझे शक्ति वहीं से मिलेगी, तुझे सामर्थ्य वहीं से मिलेगा, परमेश्वर का अभिषेक तुझे वहीं से मिलेगा और ज्योति वहीं से मिलेगी। जिसने परमेश्वर की ओर उठाया, अपनी आंखों को उठाया, उसने ज्योति को पाया। परमेश्वर कहता है, वचन कहता है। इसलिए मेरे दोस्तों, मेरे भाई, मेरी बहन, हम वचनों को समझें और उसके अनुसार अपने जीवन को बिताएं। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूं। धन्यवाद देता हूं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। आमीन, आमीन।